CHHTTISGARH के सभी नगरीय निकायों में मुख्यमंत्री शहरी स्लम स्वास्थ्य योजना के अंतर्गत लोगों को इलाज की सुविधा मिलेगी। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आज योजना के विस्तार कार्यक्रम के अंतर्गत राज्य के सभी नगर पालिकाओं एवं नगर पंचायतों में घर पहुँच स्वास्थ्य सेवा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से 60 मोबाइल मेडिकल यूनिट का शुभारंभ किया। शहरी क्षेत्रों में लोगों को उनकी चौखट पर ही स्वास्थ्य सेवाएँ उपलब्ध कराने के लिए मुख्यमंत्री शहरी स्लम स्वास्थ्य योजना 1 नवंबर 2020 को शुरू की गई थी। इसके पहले चरण में सभी 14 नगर निगमों में 60 मोबाइल मेडिकल यूनिट एम्बुलेंसों के जरिए डॉक्टर अपनी सेवाएँ प्रदान कर रहे हैं। योजना की सफलता को देखते हुए अब इसे प्रदेश की सभी नगर पालिकाओं और नगर पंचायतों में लागू किया जा रहा है। योजना के अगले चरण में 60 नई मोबाइल मेडिकल यूनिटों के माध्यम से नगर पालिकाओं और नगर पंचायतों में भी लोगों की चौखट तक स्वास्थ्य सेवाएँ पहुंचाई जाएँगी। वहीं एक अन्य कार्यक्रम में मुख्यमंत्री ने प्रदेश में प्रशासनिक विकेंद्रीकरण के तहत जनता और शासन प्रशासन की बीच की दूरी को कम करने के लिए चार नए राजस्व अनुविभाग और 23 नई तहसीलों का शुभारंभ किया। वर्तमान में CHHTTISGARH प्रदेश में कुल छियानवे अनुविभाग हैं तथा तहसीलों की संख्या एक सौ उन्यासी है। नवीन अनुविभाग एवं तहसीलों के प्रारंभ होने से शासकीय योजनाओं के सुचारू रूप से क्रियान्वयन एवं प्रशासनिक कामकाज में कसावट लाने में सुविधा होगी। मुख्यमंत्री ने जगदलपुर जिले में तोकापाल, गौरेला, पेंड्रा, मरवाही जिले में मरवाही, सूरजपुर जिले में भैयाथान तथा गरियाबंद जिले में मैनपुर अनुविभाग का शुभारंभ किया। इसी तरह से नई तहसीलों में सीपत, बोदरी, सकोला, अड़भार, सरिया, छाल, बरपाली, अजगर बहार, पसान, चांदो, रघुनाथ नगर, डोरा, कोचली, बिहारपुर, सुहेला, भटगांव, अहिवारा, नांदघाट, सरोना, बारसूर, कुटरू, गंगालूर और छोटे डोंगर और कोहका मेटा शामिल है।